इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत मासिक धर्म में एंठन और दांत दर्ट के उपचार में किया जाता है। कोई विटेंस कैपसूल का उपयोग भोजन के साथ या उसके बिना करें। खुराक और अवधी इस बात पर निर्भर करेगी कि आप इसका उपयोग किस लिए कर रहे हैं और यह आपके लक्षनों में कितनी अच्छी तरह मदद करता है। इसे नियमित रूप से इस्तेमाल करें और इसका इस्तेमाल तब तक बंद न करें जब तक कि डॉक्टर आपको यह न बताए कि इसे बंद करना ठीक है। दवा आम तोर पर बहुत कम या बिना किसी दुश प्रभाव के सुरक्षित होती है। हाला कि यदि आप किसी ऐसे लक्षन का अनुभव करते हैं जो आपको लगता है कि इस दवा के उप्योग के कारण होता है तो अपने डॉक्टर को बताएं। आपका डॉक्टर साइड इफेक्ट को रोखने या कम करने के तरीके सुझा सकता है। सामाने तोर पर आपको अपने लक्षनों को नियंतरित करने के लिए आवश्यक नियूनतम राशी का उप्योग करने का प्रयास करना चाहिए। दवा का उप्योग करने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आपको कोई अन्य चिकित्स या स्थिती या विकार है। यह सुनिश्चित करने के लिए कि यह आपके लिए सुरक्षित है। आपको अपने डॉक्टर को अन्य सभी दवाएं भी बतानी चाहिए जो आप ले रही हैं। दवा का उप्योग करने से पहले अपने चिकित्सक को यह भी बताएं कि क्या आपको अपने जिगर या गुर्दे की कोई समस्या है। गर्भवती और स्तन्पान कराने वाली महिलाओं को दवा का उप्योग करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।